मैं कानपूर की गर्मी का आधी हूँ, लोग मhrषट परचार के आधी है तो इस प्रकार के जो आधी वाले जो sentence होते हैं, उनका अनवाद हम किस प्रकार से करते हैं, इस video lecture में आज हम दह хочेंगे तो जो आधी होता है, उस आधी का जो अंग रेजी होता है, वह होता है used to तो आज used to के कुछ हम पर्योग देखेंगे तो देखते हैं कुछ पहले example जैसे दिया है कि मैं कानपूर के गर्मी का आदी हूँ अब आदी होना का मतलब यहा है कि उस ऐसे माहौल में रहते रहते हैं मजबूरन उस माहौल के हम आदी हो गया हैं तो उसके लिए हम used to का पर्योग करते हैं तो इस प्रकार के जो भी sentence होंगे हम उसको अगर अनवाद की रूप में लिखते हैं तो होगा सबसे पहले subject, फिर is mr, फिर अगर sentence negative में होगा तो not लगा देंगे फिर used to, फिर noun या जो भी other word होगा हम उसको लिखेंगे जैसे दिया है कि मैं कानपूर के गर्मी का आदी हूँ अगर हम इसका आमबात बनाते हैं तो हो जाएगा I, फिर हो जाएगा I, sentence negative में नहीं है तो not नहीं लिखेंगे फिर used to, यह हो गया used to, और उसके बाद अब किसका आदी हूँ तो कानपूर के गर्मी का यह हो जाएगा the heat of कानपूर यह हो गया I am used to the heat of कानपूर फिर उससे तर दिया है कि लोग भरष्टाचार के आदी है अब किसके आदी है तो भरष्टाचार के तो भरष्टाचार के अंग्रेजी जो होती है वालिक देंगे हो जाएगा करक्षन फिर उसी प्रिकार अगला सेंट्टेंस है कि मैं तुम्हारे जलाहट यानि नखरों का आदी हूँ तो अब नखरों का आदी हूँ अमेशा जलाहट होता है तो उसके लिए तो I am He used to अब यहाँ जलाहट अब किसके जलाहट तो तुम्हारे जलाहट क्या हो जाएगा यूर और जलाहट का हो जाएगा टेंट्रॉम्स अब अगला दे रहा है कि हम सब इस मौसम के आदी नहीं है नेगेटिव सेंटेंस में दे रहा है तो नौट जूड जाएगा शहायक्रियक की तुरत पस्चा कि हम सब इस मौसम के आदी नहीं है तो यह हो गया वी आर नाट और यहाँ हो जाएगा यूज टू अब इस मौसम का तो यह हो जाएगा दिस वेदर यह हो गया फिर उसी प्रकार अगला सेंटेंस है कि मैं तुम्हारी बगवाश का आदी नह हूँ यह अभी नेगेटिव सिंटेंस में तो आई एम नाट यह हो जाएगा यूज टू तुम्हारी बगवाश के यूज नौन सेंस यह हो जाएगा यूज नौन सेंट तो इस प्रकार जो भी सब्जेक्ट इज एम आर फिर नौन या अधर वर्ड जो भी बचेगा उसको उन ले देंगे तो आशा करते हैं वीडियो आपको समझ में आया होगा तो निश्चित रुप से इस वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए अगर अब तक आपनी चैनल को सब्स्राइब नहीं किया तो सब्स्राइब कीजिए फिर में नहीं किसी अनने वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद